Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मानसून सीज़न चल रहा है, बहुत ज़्यादा हेयर फॉल बढ़ गया है और आप भी बालों के टूटने से परेशान हैं, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं और साथ ही साथ बालों में उम्र से पहले ही सफ़ेदी आने लगी है। आप यदि अपने बालों की इस ढंग से केयर करेंगे ना दोस्तों तो ये सारी समस्याएँ दूर होंगी। आज मैं आपको बताने वाली हूँ दोस्तों कि एलोवेरा का इस्तेमाल आपको बालों पर किस तरह से करना है ताकि आपको इसका पूरा का पूरा फ़ायदा मिल सके। एलोवेरा की पत्ती को काटने के बाद थोड़ी देर इसी तरह खड़ा रखें ताकि इसका ये जो येलो सब्सटेंस निकल रहा है वह निकल जाए। ये काफ़ी एलर्जेटिक होता है, एलर्जी का डर रहता है, इसलिए येलो सब्सटेंस को निकालना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद पत्ती को धो लें, पोंछ लें, दोनों साइड के किनारों को अलग कर लें और ऊपर का छिलका उतार कर आपको इस पत्ती में से निकालना है फ्रेश एलोवेरा जेल। यदि बालों को सच में सुंदर बनाना चाहते हैं, बालों के झड़ने से परेशान हैं, तो कभी भी मेरी तो यही सलाह रहेगी कि फ्रेश पत्ती का ही जेल लें। मार्केट में भी तरह तरह के जेल आते हैं, परंतु उनमें वो फ़ायदा नहीं दोस्तों, कुछ ना कुछ तो प्रिजर्वेटिव रहता है, केमिकल रहता है, बालों पर उतना अच्छा असर नहीं आता है। यदि मेरी रेमेडी से सही में आप लोग फ़ायदा लेना चाहते हैं तो फ्रेश पत्ती का ही जेल लें। एलोवेरा का पौधा घर पर लगाएँ। किसी भी नर्सरी में आपको एलोवेरा का छोटा पौधा मिल जाएगा। मात्र 25 या 30 रुपए में ये आता है एलोवेरा का पौधा और बहुत तेज़ी से ये फैलता है। और अभी तो रेनी सीज़न है दोस्तों, मानसून में तो ये बहुत तेज़ी से फैलता है। आप इसे चेहरे पर लगाएं, आप इसे स्किन में लगाएं, हर चीज़ के लिए फ़ायदेमंद है दोस्तों। भरपूर मात्रा में vitamin B one, B two, B twelve होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन ई होता है। इसीलिए तो हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए एलोवेरा बेस्ट होता है दोस्तों। एक पौधा नहीं है दोस्तों, ये एक मेडिसिनल प्लांट है, एक औषधि है। आयुर्वेद में धृत कुमारी का बहुत ज़्यादा महत्व है और इस एलोवेरा को धृत कुमारी भी कहा जाता है दोस्तों, ग्वार पाठा कहा जाता है। बहुत से लोग तो इसे खाते भी हैं, इसके जेल को, इसकी सब्जी बनाकर खाते हैं एलोवेरा की। तो चलिए आज हम बात करते हैं बालों के लिए कि किस तरह से आप इसका प्रयोग करें। सुबह बाल धोने से पहले एलोवेरा को इस तरह से लगा लें, बाल इतने लंबे घने सिल्की शाइनी होंगे, बालों में कालापन आएगा, बालों का झड़ना रुकेगा। दोस्तों, बहुत से लोग मुझसे ऐसा क्वेश्चन करते हैं कि हमारे पास ग्राइंडिंग जार नहीं है, मिक्सी नहीं है, हम एलोवेरा जेल को किस तरह से पिसें, किस तरह से इसे बारीक करें। कंघी होती है ना दोस्तों, जिससे आप लोग कॉम्ब करते हैं, खूब अच्छी तरह से उसे धो लें, कॉम्ब की सहायता से एलोवेरा जेल निकालेंगे तो आपको बिल्कुल मैशी एलोवेरा जेल मिलेगा। ये देखिए, मैंने एक कंघी को धो लिया था और इस तरह से कंघी से रब करेंगे ना, बहुत अच्छी तरह से जेल निकलता है। आपको अलग से मिक्सी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे बहुत सी लड़कियां भाई हॉस्टल में रहते हैं, नहीं है उनके पास मिक्सी, बहुत से लोगों के पास नहीं है, बच्चे पढ़ने वाले स्टूडेंट के पास, तो इसी तरह से कॉम्ब की सहायता से निकालें। ये देखें, मैंने आपको थोड़ा सा ही निकाल कर दिखाया है कि आप इस तरह से मैशी एलोवेरा जेल निकाल सकते हैं।
तो पूरी पत्ती का जेल निकाल लिया है दोस्तों, एलोवेरा जेल हर तरह के बालों को सूट करता है, चाहे ऑयली स्कैल्प हो, चाहे ड्राई स्कैल्प हो, चाहे नॉर्मल स्कैल्प हो, हमारा सभी को सूट, सभी एज ग्रुप वाले लगा सकते हैं। बहुत से लोग कमेंट करते हैं हमारी बच्ची छोटी, हम क्या लगाएं। एलोवेरा जेल एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी औषधि है जो हर एज ग्रुप वाला लगा सकता है, चाहे बच्चे हों, बड़े हों, चाहे बूढ़े हों। हंड्रेड परसेंट प्योर होता है दोस्तों। जो फ़ायदा आप ऑयल के द्वारा अपने बालों को नहीं दे पाते हैं वे आप इससे दे सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको लेना शिकाकाई। आपने सुना होगा दोस्तों, पुराने समय में हमारी जो नानी दादी इन लोग क्या करते थे, बाल धोने के लिए कभी भी पहले तो शैम्पू होते ही नहीं थे और शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करते थे दोस्तों। वे लोग क्या करते थे, बाल धोने के लिए शिकाकाई का इस्तेमाल करते थे। आंवला, अरीठा, शिकाकाई सुना होगा। आपको यहाँ सिर्फ शिकाकाई लेना है। शिकाकाई हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देता है, बालों में शाइन लाता है, बालों को सिल्की बनाता है, साथ ही साथ सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाने का काम करता है शिकाकाई। शिकाकाई में भरपूर मात्रा में विटामिन डी होता है, विटामिन सी होता है, हमारे स्कैल्प को नमी देता है और साथ ही साथ माइल्ड क्लिनजर है, बालों को साफ करता है। इसीलिए तो शिकाकाई का इस्तेमाल करने के बाद शैम्पू की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। शिकाकाई हमारे बालों को उलझने नहीं देता है, बालों में थिकनेस आती है, बालों में बहुत अच्छी मजबूती आती है, काला रंग आता है। बालों का झड़ना तुरंत ही बंद होगा यदि कुछ दिन आप शिकाकाई का इस्तेमाल करें शैम्पू को बंद करके। तो एलोवेरा जेल लिया है दोस्तों, ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है क्योंकि छोटे टुकड़े हैं इसमें अभी, ताकि अच्छा चिकना स्मूथ सा ये पेस्ट बन जाए। बिल्कुल भी पानी ना डालें, एलोवेरा में तो अपने आप में पानी होता है, तो जूसी होता है एलोवेरा, तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और अब इस ग्राइंडिंग जार में ही आपको शिकाकाई पाउडर डालना है। बालों की लंबाई के अनुसार करीब करीब तीन से चार चम्मच शिकाकाई डालें। बाल छोटे हैं तो दो चम्मच काफ़ी है, बाल बहुत बड़े हैं तो चार बड़े चम्मच शिकाकाई पाउडर डालें। शिकाकाई क्या करता है दोस्तों, हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन करता है, हमारे स्कैल्प की हेल्थ को इम्प्रूव करता है, साथ ही साथ ऑयलीनेस को दूर करता है, हमारे बालों को साफ करता है, हमारे बालों से गंदगी को हटाता है शिकाकाई। अगली चीज़ जो लेना है आपको विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल। विटामिन ई हमारे बालों के लिए, हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है और जब बाल हमारे स्ट्रांग होंगे, जड़ अच्छी मजबूत होगी तो अपने आप ही हेयर फॉल रुक जाएगा। तो एक या दो विटामिन ई का कैप्सूल आप यहाँ पर डाल सकते हैं दोस्तों, सप्ताह में एक बार। आप इस तरह से हेयर वॉश ज़रूर करें। आप करके देखें दोस्तों, आप शैम्पू लगाना बंद कर देंगे और इसे लगाने के बाद आपको बिल्कुल भी शैम्पू नहीं करना है, क्योंकि शिकाकाई तो आपके बालों की गंदगी को वैसे ही साफ कर देगा, साथ ही साथ बालों को अच्छे न्यूट्रिएंट्स भी देगा, पोषक तत्व भी देगा। तो ये देखिए, ये हमारा घर का बना बनी हुई होम मेड रेमेडी तैयार है, जो आपके बालों के झड़ने को रोकेगी, बालों को काला बनाएगी, बालों को लंबा करेगी और साथ ही साथ बालों बालों में मजबूती आएगी। तो ऑल इन वन ये रेमेडी तैयार है, जो कि बिल्कुल एक मैजिक की तरह काम करेगी आपके बालों के लिए। मेरे बताए तरीके से आप इस तरह से हेयर वॉश करके देखें। एलोवेरा मिलेगा। एलोवेरा क्या करता है, इतने सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं दोस्तों, आप कह सकते हैं इसे वर्ल्ड की बेस्ट रेमेडी आज मैंने आपके साथ शेयर की है। एलोवेरा तो बालों के लिए, हमारे शरीर के लिए, हमारे स्किन के लिए प्रकृति का एक वरदान है। बस अब आपको इस शिकाकाई, एलोवेरा और विटामिन ई का ऑयल मिले हुए इस हेयर मास्क को लगाना है। लगाने के बाद दोस्तों आप कम से कम इसे 30 मिनट्स तक तो ज़रूर रखें। शिकाकाई बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। बालों को सॉफ्ट बनाएगी, बालों को स्मूथ बनाएगी, बालों की ड्राइनेस दूर होगी दोस्तों, और साथ ही साथ ये बहुत अच्छा क्लिनजर का काम करती है। तो इस तरह से आपको अपने बालों की जड़ों पर लगाना है और फिर बाकी का आप बालों की लंबाई पर लगाएं। इसके बाद 30 मिनट्स के बाद हेयर वॉश कर लें, सादे पानी से हेयर वॉश करें। आप देखेंगे दोस्तों इतने सुंदर बाल हो जाएंगे, बालों में जो चमक आएगी वो आपको खुश कर देगी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और मैंने आपके बालों को झड़ने से बचाने के लिए ये रेमेडी जो शेयर की है दोस्तों, ये वाकई में 100% प्योर है। आप जब ट्राई करेंगे ना तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि हाँ वाकई में हमारे बाल बहुत अच्छे हो गए। एक से दो बार के इस्तेमाल में रिजल्ट मिलेगा। वीक में एक बार मेरे बताए तरीके से आप हेयर वॉश ज़रूर करें, शैम्पू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। और कोशिश करें आप शैम्पू ना करें, शिकाकाई तो वैसे भी शैम्पू से भी ज़्यादा अच्छा होता है, मतलब बालों को एकदम सिल्की कर देगा। जो आप लोग चाहते हैं बालों में घनापन आए, बालों में वॉल्यूम आए, वो सारे गुण आपको इस हेयर मास्क से मिलेंगे। तो बढ़िया अच्छा मैंने यहाँ पर एलोवेरा, शिकाकाई का पाउडर, विटामिन ई का कैप्सूल, ऑयल सब मिक्स कर दिया है। बालों पर लगाएं और 30 मिनट बाद हेयर वॉश कर लें। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और इस रेमेडी को ट्राई जरूर करें। 100% वर्क करने वाली ये रेमेडी है।